हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 7.2 के क्वेश्चन नंबर 6 और 7 के बारे में। ये question exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों के दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, खासतौर पे क्वेश्चन नंबर 7। देखिए इंपॉर्टेंट इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने फ्रेंड्स को जरूर बताएँ इस बारे में। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास क्या है। If 1 2 4 y x 6 3 5 are the vertices of a parallelogram. सबसे पहले एक Parallelogram बना लेते हैं। Parallelogram कैसा होता है, जिसकी सामने आमने सामने की साइड जो है वो इक्वल होती है और जो डायगोनल्स हैं वो डिफरेंट होते हैं। ये मेरे डायगोनल होगी। ठीक है, let us consider this is the point A B C D, मैंने इनको नाम दे दिए। ठीक है, और इसमें बोला गया है कि ऑर्डर में ही होने चाहिए, तो यानी कि ए है, बी है, ये सी है, ये डी है। तो ए के कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं 1 2, बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास हैं 4 वाई और सी के कोऑर्डिनेट्स मेरे पास हैं एक्स और 6 और डी के कोऑर्डिनेट्स हैं मेरे पास 3 और 5। ठीक है, अब देखिए इस क्वेश्चन में आपके पास बीच में कुछ भी नहीं गिवन है, आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। अब आप एक चीज सोचिए, जो ये बीच का जो हमारे पास पॉइंट है, जो डायगोनल्स जहाँ पे मीट करेंगे ए सी और बी डी, ये पॉइंट तो हमारा फिक्स ही रहेगा, चाहे आप इधर से निकालें चाहे आप इधर से निकालें। ठीक है ना, क्योंकि सिंगल पॉइंट है तो वो यहाँ से भी सेम आना चाहिए और यहाँ से भी सेम आना चाहिए। ठीक है, अब देखो दूसरी चीज ये समझो आप कि ये जो बी डी है, ये जो पॉइंट बीच में आएगा ये बी और डी के बिल्कुल सेंटर में होगा, बिल्कुल सही है। ऐसे ही ए और सी के बिल्कुल सेंटर में होगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है ना, कि जो diagonal, diagonal A C and diagonal B D intersect at, इस पॉइंट का नाम लिख लेते हैं हम कि ये ओ पॉइंट है। ठीक है, ओ पॉइंट पे दोनों के दोनों जो है वो इंटरसेक्ट करते हैं। अब देखिए जब भी इंटरसेक्ट करेंगे तो ए सी का जो मिड पॉइंट है वो भी ओ होगा, बी डी का जो मिड पॉइंट है वो भी ओ होगा। ठीक है ना, तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, मिड पॉइंट फॉर्मूला। क्या यूज करेंगे, mid point formula. Mid point formula क्या कहता है, क्या फॉर्मूला था मिड पॉइंट का, X one plus X two by two, Y one plus Y two by में टू। ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं, दोनों साइड को इकट्ठे ही सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे mid point of A C, ठीक है, इज इक्वल टू में लिखेंगे mid point of बी डी, दोनों को निकाल लेते हैं, कोऑर्डिनेट्स इकट्ठे निकाल लेते हैं, कोई इशू नहीं है। Mid point of A C, A C का मिड पॉइंट क्या आएगा देखिए, x one plus x two यानी कि वन प्लस एक्स बाई में two comma two plus six by में टू, और इधर बी डी का कितना आएगा four plus three, four plus three by में two comma five plus y by में टू। तो ये हमने निकाल लिए। इसके बाद इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, one plus x by two, यहाँ पे आ जाएगा छः और दो आठ, दो चौके आठ इज इक्वल टू यहाँ पे फोर और थ्री सेवन बाई टू और ये five plus y by two. तो ये कोऑर्डिनेट्स मेरे पास आ गए। अब हमने बोला था आपको कि जो ए सी का मिड पॉइंट है वही बी डी का मिड पॉइंट होगा, तो इसका मतलब क्या है, मिड पॉइंट तो दोनों केसेस में सेम रहने चाहिए। इसका मतलब क्या है, ये वैल्यू इसके इक्वल होनी चाहिए और ये जो वैल्यू है वो इसके इक्वल होनी चाहिए। चलिए इनको रखते हैं, one plus x by two is equal to seven by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, तो वन प्लस एक्स की वैल्यू कितनी आएगी सेवन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास सेवन माइनस वन, तो x is equal to six. ठीक है स्टूडेंट्स, बहुत आसान है। सेम ऐसे हम इसको करेंगे, four is equal to five plus y by में टू, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा five plus y is equal to four two ज़ा एट, तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी eight minus five that is three, तो वाई की वैल्यू मेरे पास कितनी आएगी थ्री। यही दोनों वैल्यूज हमने इसमें निकालनी थी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इस पर आपने ध्यान से कर लेना है। ठीक है, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोला गया, देखिए find the coordinates of A, आपको ए के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, where A B is the diameter of circle. सबसे पहले हम एक सर्कल ड्रा करते हैं, ठीक है, ये मेरे पास एक सर्कल है, ठीक है, सर्कल का जो डायमीटर है वो है ए बी। डायमीटर बोलते हैं उसको जो सबसे लंबी कॉर्ड होती है जो सेंटर से पास होके जाती है, that is a, और ये मेरे पास है P. A B is a diameter of circle whose centre is, centre हमें दे रखा है, इस let us consider this is O. O हमारे पास है माइनस के टू और सॉरी टू और माइनस के थ्री, ये मेरे पास सेंटर है, और बी के पॉइंट्स हमें दे रखे हैं वन और फोर। अब देखिए आप एक चीज़ समझिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में, देखिए हमें क्या क्या निकालना है, हमें इसके कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। लेट अस कंसीडर इसके कोऑर्डिनेट्स हमने मान लिए एक्स और वाई, ठीक है, आप लिख सकते हैं यहाँ पे let coordinates of A x और वाई, हमने मान लिया कि जो ए के कोऑर्डिनेट्स हैं वो एक्स और वाई हैं। अब देखिए जब भी हम सर्कल की बात करते हैं तो सर्कल में आपने कुछ चीज़ें तो आपके याद ही भी होंगी कि जो डायमीटर होता है, जो डायमीटर होता है, जैसे मेरे पास ये डायमीटर है, डायमीटर का हाफ क्या होता है हमारे पास, रेडियस, यानी कि ये मेरे पास ओ है, थोड़ा सा यहाँ पे क्लैरिफाई कर देता हूँ मैं आपको। ये मेरे पास है वन फोर, ये मेरे पास है टू और माइनस थ्री, और ये है एक्स और वाई, ये हमने मान रखा है, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है ये सेंटर में है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की रेडियस है, जैसे यहाँ पे है, यहाँ से यहाँ तक ये भी रेडियस है। तो इसका मतलब क्या है, जो ए ओ है वो बी ओ के बराबर होगा। बिल्कुल सही है। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों के दोनों तो रेडियस हैं, ठीक है ना। ए ओ भी रेडियस है, बी ओ भी रेडियस है, दोनों के दोनों आपस में क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। अब ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे तो जो ओ पॉइंट है वो क्या हो जाएगा हमारा, मिड पॉइंट। तो आप यहाँ पे लिखेंगे this implies O is a mid point of A B. तो ओ जो है वो ए बी का मिड पॉइंट हो जाएगा। अब ओ ए बी का मिड पॉइंट है तो आप मिड पॉइंट फार्मूला यूज कर सकते हैं। यहां पे लिखेंगे using mid point formula, mid point formula. Mid point का क्या फॉर्मूला था हमारे पास, x one plus x two, x one plus x two by two is equal to, हमारे पास वैल्यू कितनी है इसकी, x one plus x two by two की वैल्यू टू। सेम ऐसे ही y one plus y two, y one plus y two by two is equal to minus three. Same formula लगाया, देखो x one plus x two by two, ये मेरे पास टू गिवन है, y one plus y two by में टू और ये मेरे पास है माइनस के थ्री। सोल्व करो इसको तो x plus one is equal to two two ज़ा फोर, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर माइनस वन, तो एक्स की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी चार में से एक गया तीन, ठीक है। सेम ऐसे इसको सिंप्लीफाई करते हैं, y plus four is equal to three two जा सिक्स, तो y की वैल्यू आ जाएगी माइनस के सिक्स, ये फोर उधर जाके माइनस को हो जाएगा, तो y की वैल्यू आ जाएगी चार और छः दस। तो हमने x की वैल्यू भी निकाल ली और y की वैल्यू भी निकाल ली, ठीक है स्टूडेंट्स। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो किसी भी टाइप से इसको पूछ सकता है। जरूरी नहीं है कि वो हर बार आपको जो है वो सेंटर दे के रखे, हो सकता है आपको ये दोनों पॉइंट्स दे रखे हों और आपको बोल दे कि सेंटर निकालो इसका, तो सेम यही चीज़ लगेगी, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, आप उसमें इसमें फॉर्मूला लगाएंगे सिंपली और हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज का लेक्चर आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहिए। All the very best.